So hello everyone, welcome to abhimanu IAS. आज एक इस वीडियो में बहुत सारी चीज़ें मैं ऐसी जानेंगे जो आपके UPSC CSAT को क्रैक करने में आपकी बहुत मदद करने वाले हैं। बेसिकली अगर मैं बात करूं how many question do we need, basically अगर मैं आपसे बात करूं how many question do we need to qualify UPSC CSAT, almost 27 questions। मतलब अगर हम Target UPSC CSAT 2024 कर रहे हैं तो 27 क्वेश्चन चाहिए जो मुझे क्या नाम है, बेसिकली बात करो क्वांट एंड आपका reasoning and English, these are our three different sections जिसके टोटल आपके पास 80 क्वेश्चंस आते हैं, है ना, and each question contain two and half marks, ऐसा ही कुछ है। तो 27 क्वेश्चन तकरीबन तकरीबन 67.5 यानी 68 के अराउंड हमें स्कोर चाहिए। तो क्या ये इतना डिफिकल्ट हो चुका है कि 2023 के बाद आधे बच्चों ने तो प्रिपरेशन छोड़ने का सोच लिया कि छोड़ ही देते हैं, CSAT ही नहीं हो रहा, मतलब they are saying GS तो हम कर लेंगे, क्या कैट पढ़ना शुरू कर दें अब? नहीं, that is very wrong. Actually जब आप abhimanu IAS के पोर्टल पे जाएंगे ना, अभी आपको दिखाऊंगा इसके बाद में, सबसे पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि किस तरीके से आपको अपना सिलेबस चलाना है, ठीक है। सबसे पहले अगर आप सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे वेल एंड गुड है, ठीक है, अगर सिलेबस हो रहा है तो वेल एंड गुड है, वरना कुछ छोटी छोटी बातों का ध्यान रख के आप बहुत आगे जा सकते हैं। जैसे पहला पॉइंट आज की क्लास का मेरा क्या है, बेसिकली टारगेट इजी टॉपिक्स। अगर मैं मिशन 27 की बात करूं, टारगेट 27 की बात करूं, तो सबसे पहले इजी टॉपिक्स को देखिए, क्लियर। इजी टॉपिक्स को कैसे देखेंगे, मतलब you must know कि कितने साल में कहां से कहां क्वेश्चन आए हैं। मतलब अगर बेसिकली बात करूं, अगर नंबर सिस्टम मुश्किल लग रहा है, कोडिंग डिकोडिंग के लिए जा सकते हैं आप, है ना। कॉम्प्रिहेंशन तो छोड़ ही नहीं सकते because एक मेजर पोर्शन है कॉम्प्रिहेंशन आपके पास, ऑलमोस्ट 20 के 20 प्लस अराउंड क्वेश्चन ही आपके पास कॉम्प्रिहेंशन से बन रहे हैं। तो स्टूडेंट्स आपको देखना पड़ेगा कि वो कौन से टॉपिक्स हैं जो ईजी हैं और जहां से हर बार क्वेश्चन आ रहा है। जैसे अगर मैं बात करूं, आपका एवरेज हो गया, ठीक है, आपका एजेस हो गया, आपका एलिगेशन मिक्सचर हो गया, ये तीन कंबाइंड चैप्टर हैं, यहाँ से 3 से 4 क्वेश्चन मिनिमम आ रहे हैं आपके पास, बहुत ईजी चैप्टर्स हैं। यूट्यूब पे भी जो सेशंस है वहाँ एवरेज करवा चुका हूँ, एलिगेशन मिक्सचर एलिगेशन हो चुका है हमारे पास, एजेस भी हो चुके हैं, है ना। तो इसको कैसे यूज कैसे करना है, because allegation का यूज किसमें है, एवरेज में, एवरेज का यूज किसमें है, एजेस में। तो ये आपके पास इंटरलिंक चैप्टर, जैसे आपका सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, यहां से हर बार एक से दो क्वेश्चन आ रहा है आपका, and these are easy chapters जहां पे विदाउट फॉर्मूला अप्रोच लग सकती है। क्लियर? तो सबसे पहले टारगेट्स को इजी को टारगेट कीजिए। मैं भी दिखाऊंगा पोर्टल में कि आपको कैसे आप क्वेश्चन देख सकते हैं। क्लियर है? मैं ये भी दिखाऊंगा कि पिछले दस साल के एनालिसिस करो, वी ऑलरेडी डिड, और बताऊंगा कहां पे मिलेगी। Topic contains maximum marks. Number दो, इजी टॉपिक्स पिक कर लिए, वो कर लिए। उसके बाद उन टॉपिक्स पर जाओ जो मैक्सिमम मार्क्स कंटेन कर रहे हैं, क्योंकि हर टॉपिक ऐसा थोड़ा ना होगा कि हर बार क्वेश्चन आ रहा है, कुछ ऐसा भी होगा एक दो साल छोड़ के क्वेश्चन आ रहा है। तो मुझे पहले ट्वेंटी सेवन की तरफ जाना है, तो मुझे पहले ये देखना पड़ेगा कि मैक्सिमम कहाँ से आ रहा है। जैसे नंबर सिस्टम की बात करूं मैं, फिफ्टीन प्लस क्वेश्चंस का ट्रेंड शुरू हो चुके हैं, है ना। आपकी इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन की अगर मैं बात करूं, इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन बीस प्लस बीस के अराउंड क्वेश्चंस हैं। तो these are some areas to target, क्योंकि कॉम्प्रिहेंशन में क्या, कॉम्प्रिहेंशन ईजी है, बट अगर आपको ढंग से करना है तो सिर्फ और सिर्फ छह लेक्चर्स हैं, छह लेक्चर में पूरा कॉम्प्रिहेंशन खत्म है आपका। कहाँ मिलेगा, कैसे मिलेगा, वो बताऊंगा वीडियो के एंड में आपको मैं। क्लियर? तो छोटी छोटी चीजों को जब आप पिक करेंगे ना, तो टारगेट ट्वेंटी सेवन कोई ज्यादा दूर नहीं है मेरा। क्लियर? नेक्स्ट देखो जरा, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, टारगेट और डिफिकल्ट चैप्टर्स टॉपिक्स। कहने का मतलब क्या है, जब आप इजी टॉपिक कर लें, जब आप वो टॉपिक्स कर लें जहां से मैक्सिमम आ रहा है, तो उन टॉपिक्स को उठाइए जो आपको डिफिकल्ट लग रहे हैं, <coughs> जो आपको डिफिकल्ट लग रहा है। कहने का मतलब क्या है, क्या उन टॉपिक्स को छोड़ दें जो डिफिकल्ट है। जैसे आपका परमुटेशन कॉम्बिनेशन हो गया, एलसीएम एचसीएफ से भी क्वेश्चन आ रहे हैं, बल्कि परमुटेशन कॉम्बिनेशन तो अच्छे खासे क्वेश्चन आने लग गए और अच्छे खासे डिफिकल्ट लेवल के आने लग गए। क्लियर? अर्थमेटिक रीजनिंग के कितने सारे क्वेश्चन आने लग गए आपको आजकल। तो ये टॉपिक्स को कैसे करें, this topics can be done by micro course. Micro course के थ्रू इन टॉपिक्स को इजीली किया जा सकता है स्टूडेंट्स, बिकॉज आपको पूरा कोर्स नहीं खरीदना, आपको सिर्फ वही टॉपिक वही चैप्टर खरीदना है जो आपको एक हटके थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। कहने का मतलब है, जैसे नंबर सिस्टम हो गया, अगर आपको शुरू में लगता है वो डिफिकल्ट है, तो सिर्फ माइक्रो कोर्स लेके आप नंबर सिस्टम करो और अपने पंद्रह क्वेश्चन सिक्योर कर लो। पंद्रह प्लस ही बोलूंगा बल्कि मैं अभी आपको दिखाऊंगा मैं पोर्टल पे जाके। <coughs> क्लियर? तो ये स्ट्रेटजी सबसे one of the best strategy है किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए, नॉट इवन सीसेट। बट अगर आप सीसेट की बात करें पिछले सालों में, हाँ ये मैं ये मुझे मानना पड़ेगा कि जीए जब इतने अच्छे खासे लेवल की आ रही है तो CSAT can be little bit easy for qualifying nature. But अगर सीसेट आपको लग रहा है मुश्किल है तो जो मैंने पॉइंट्स बताए इनको आप अच्छे से सोचिए कि क्या ये चीज आपको काम देगी। Yes, it will definitely work.
बिकॉज अगर आप ये सोचोगे कि मुझे देखो सपोज करो ये आपको यहां पहुंचना है, क्लियर, ये आपको स्टेयर्स दिए, तो अगर डायरेक्टली जंप मारने की सोचोगे कभी भी नहीं, है ना। अगर आप यहां पे हो, यहां पे आने के डायरेक्टली जंप मारने की सोचोगे कभी भी नहीं, चोट लगने का खतरा है। तो क्या करो, step number one, step number two, step number three, step number four और स्टेप नंबर फाइव पे आप अपने गोल अचीव कर लेंगे, यानी सी सेट हम अच्छे से क्वालिफाई कर लेंगे। तो दीज आर सम फंडामेंटल, मतलब क्या बोलोगे, प्रिंसिपल जिन्हें हम फॉलो कर सकते हैं अपनी preparation of CSAT. Next देखिए क्या मेरे पास, चेक चेंज इन ट्रेंड। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट अगर मैं बात करूं यही है। जो 2015, 16, 17, 18 के पेपर इजी थे, 19, 20, 21, 22, इन 4-5 साल के एग्जाम ने 2023 का एग्जाम बनाया। बेसिकली अगर मैं बात करूं 2019 के कुछ क्वेश्चन, 20 के कुछ क्वेश्चन, 21 के क्वेश्चन, 22 के, और वो सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो डिफिकल्ट लेवल के थे, उनकी स्टेटमेंट को चेंज करके थोड़ा मॉडरेट करके उनको डाल दिया गया 2023 में। दैट इज वाई जिन बच्चों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अच्छे से किए थे वो तो चेंज इन ट्रेंड समझ गए, भाई चेंज इन ट्रेंड हुआ है कुछ ना कुछ और उसको मैं लेके कैसे चलूं। बट जिन बच्चों ने नहीं किया तो जो सिर्फ चले गए भाई ठीक है हम कुछ कर रहे हैं बस, उनके लिए फिर बड़ी मुश्किल हुई बात, क्योंकि CSAT is not about completing your syllabus. ये ऐसा नहीं है कि आप कंप्लीट करें सिलेबस, सिलेबस को समझें, सिलेबस को अच्छे से करना है, मुझे मुझे सिलेबस को समझना है, उसके कॉन्सेप्ट को समझना है। अगर मुझे परसेंटेज एंड रेशियो प्रोपोर्शन आते हैं तो उसको यूज कहाँ कहाँ किया जा सकता है। जैसे स्टूडेंट्स को ये नहीं पता, उन्हें लगता है चैप्टर है, बट आप स्पीड टाइम डिस्टेंस पे जाइए, टाइम एंड वर्क चाहिए, सिंपल कंपाउंड चाहिए, they all are application of ratio and proportion and percentage. इनमें इसी का यूज होता है बेसिकली। बिना परसेंटेज रेशियो प्रोपोर्शन के आप कोई क्वेश्चन बना ही नहीं सकते हो। क्लियर है कि बात? तो these are some fundamental principle जिन्हें आपको अप्लाई करना ही करना पड़ेगा। तो चेंज इन ट्रेंड कहां से पता चलेगा आपको? वो पता चलेगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से। तो आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की एनालिसिस करनी पड़ेगी, आपको देखना पड़ेगा how many question you are getting, आपको कितने क्वेश्चन हो रहे हैं उसमें से। क्या आपने परसेंटेज कर लिया, उठाओ 2016-17 का पेपर, देखो जरा बैठ के कितने क्वेश्चन आप कर पा रहे हैं, फिर अगर हो गए तो 18 पे आइए, 19 पे, 20 पे आइए। ये चीज आपको रेगुलर बेसिस पे अप्लाई करनी पड़ेगी, ठीक है। और इसके लिए मैं आपको एक नंबर बता रहा हूं, nine five one triple seven one six seven. इस नंबर पे बेटा कॉल भी कर सकते हो स्टूडेंट्स आप, और व्हाट्सएप भी आ सकते हो आप। Definitely I will help you. अगर कोई डाउट भी नहीं क्लियर हो रहा ना, अभी इस पे व्हाट्सएप कर दो कि सर डजेंट मैटर आप abhimanu के स्टूडेंट है नहीं, I will definitely help you, I will give you back the solution of the relative question जो आपको दिक्कत पैदा कर रहे हैं। क्लियर? तो इससे ज्यादा देखो मैं हेल्प आपकी कर नहीं सकता। क्लियर? आपको फ्री वार्म अप कोर्स का लिंक भी दिया जा रहा है पिछली वीडियोस में, अगर आप देखोगे हर वीडियो में, वहां जाके कर सकते हो रजिस्टर अपने आप को। और फ्री वार्म अप कोर्स में बहुत कुछ डेटा दिया, वो उसको भी आप कर सकते हैं। क्लियर? और प्लीज 11 बजे मेरी क्लास होती है डेली 11 AM, उससे जुड़िए, बाकियों को बताइए कि सनी सर आ रहे हैं abhimanu IAS के चैनल पे, क्लियर, यूट्यूब चैनल पे जुड़िए मेरे साथ। क्लियर?
<coughs> तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको बताएगा कि चेंज इन ट्रेंड कैसे, और वहां से आपको पता चलेगा कि किस लेवल की प्रिपरेशन मुझे करनी चाहिए। क्लियर स्टूडेंट्स? नेक्स्ट देखिए, what are the main reason of failure in CSAT. सबसे पहले मैं बताऊं कुछ रीजंस है जो मुझे पता चले। देखो काफी सारे बच्चे बहुत परेशान थे दो हज़ार तेईस के बाद। मैंने क्वेश्चन पूछना स्टार्ट किए, फिर मैंने बात की क्या आपने स्ट्रेटजी फॉलो की, क्या आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किया, आपने कितने क्वेश्चन प्रैक्टिस की, क्या आपने चेंज ऑफ ट्रेंड को देखा था, क्या आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इग्नोर किया या किया, क्लियर, आपने क्या आपने मॉक टेस्ट किए थे। ये पांच छह क्वेश्चन जो थे मैंने हर बच्चे से पूछे, और जिन बच्चों का अप्लाई नहीं हुआ था या आपको क्वालिफाई नहीं होता, उन सबका आंसर था सर नहीं। कईयों ने मॉक टेस्ट दिए थे, कईयों ने चेंज इन ट्रेंड नहीं देखा, कईयों ने प्रीवियस ईयर किए, कईयों ने प्रैक्टिस नहीं की। क्लियर? अब मैं आपको वन बाय वन बताऊंगा कि अगर CSAT 2024 को लीनियंटली बहुत अच्छी फ्रीक्वेंटली आपने क्वालिफाई क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले you need a strong strategy, बहुत अच्छी स्ट्रेटजी चाहिए आपको। क्लियर? आपको प्रैक्टिस ऑफ क्वेश्चन करनी पड़ेगी, बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्वेश्चंस को आपको। उसके बाद सीरियस होना पड़ेगा, you have to be serious about your career. ये नहीं छोड़ना कि यार महीना बड़ा कर लेंगे CSAT तो है। This is not the right approach, be serious about your career. Next क्या है, lack of awareness of change in trend. Change in trend कैसे होगा? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, क्योंकि अगर आप इग्नोर कर रहे हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, आप दो चीजें कर रहे हैं। एक तो आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को नहीं देखा, आपको पता नहीं चला कि क्या लेवल चेंज हुआ है। दूसरी बात, इसी के साथ आप चेंज ऑफ ट्रेंड को नहीं देख पा रहे कि हर साल किस लेवल का पेपर आपके पास आ रहा है। लास्ट क्या, मॉक टेस्ट बहुत जरूरी है, बट अभी अब मॉक टेस्ट का टाइम नहीं है। ये तो मैंने फिर भी चलो बताया आपको कि टाइमली मॉक टेस्ट भी दीजिए, ये, ये भी हम बताएंगे आपको। क्लियर? प्लीज करिए। अब मैं आपको वो दिखाता हूँ पोर्टल पे जहां से आप कर सकते हो। देखो अभी मैं माइक्रो कोर्सेज की बात कर रहा था, let me tell you guide दूं। देखो स्टूडेंट, उस माइक्रो कोर्स के साथ आपको एक चीज बताने वाला हूं अभी मैं। देखिए, choose exam, CSAT, all subscriptions, video courses, this are micro courses. देखो सबसे पहले यहाँ पर रजिस्टर कर लो फ्री ऑफ कोर्स के लिए भी, और आने वाले सारे के सारे जो भी आपको मिलेगा रजिस्टर करोगे तो अपने आप पता चलता रहेगा। ठीक है, कॉल व्हाट्सएप। देखो जैसे मैं बात करूँ मैथ एंड मेंटल एबिलिटी की, अगर आप पोर्टल पे जाओगे ना, आपको चेंज ऑफ ट्रेंड का कैसे पता चल रहा है, मतलब बेसिकली चेंज ऑफ ट्रेंड नहीं बोलूंगा मैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस का। देखो यहाँ पे आई बटन है, देखो नंबर सिस्टम क्या है, 2023 में कितने क्वेश्चन, 17 क्वेश्चन, 2022 में कितने क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन, 2021 में क्वेश्चन 9, ये पता चला। नेक्स्ट देखो सिंप्लीफिकेशन, 2022, 21, 20, 19, इतने सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं। क्लियर? इसी तरीके से आप बात करोगे परमुटेशन कॉम्बिनेशन, देखो 2023 में 7 क्वेश्चन, और सारा अपडेटेड डेटा ये, ठीक है। दो हज़ार किसका है परमुटेशन कॉम्बिनेशन बाईस में छः, इक्कीस में। तो यहां से आपको पता चलेगा बेसिकली। अगर मैं बात करूं ना, अगर आपको नहीं कुछ पता चल रहा <coughs> ये क्या है, ये आपके लिए इजी काम कर दिया गया है। आपको अब क्वेश्चंस को नहीं देखना। देखो 2015 से 23, ठीक है, 2015 से 23 के सारे क्वेश्चन हमने देखे हैं, चैप्टर्स हमने देखे हैं, हमने सारे पेपर देखे, सारे सॉल्व किए हैं। अगर आप प्लेलिस्ट में जाके देखोगे ना यूट्यूब पे, तो यहाँ आपको सारे के सारे 2015 से 22 23 तक के सारे क्वेश्चन के सोल्यूशन भी मिल जाएंगे। क्लियर? अभी भी करवाऊंगा दोबारा यूट्यूब पे मैं, जब लाइव आएंगे हम, उनमें भी कुछ क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट। क्लियर? तो प्लीज प्लीज प्लीज, और देखो आपको पता है कितने क्वेश्चन आ रहे हैं, सत्रह सत्रह क्वेश्चन आए थे इसमें, और सिर्फ कितने गए, थ्री थर्टी वन रुपीज़ का। तो ये एक माइक्रो कोर्स की खासियत है, इसको सिर्फ आप टॉपिक वाइज भी खरीद सकते हो। क्लियर है? तो यहां से आपको क्या पता चल रहा है कि पर चैप्टर कितने कितने क्वेश्चन कितने कितने कौन से कौन से साल में आए हुए हैं। और इसी तरीके से देखो, इसी तरीके से क्या है, इसी तरीके से स्टूडेंट्स मेरा लॉजिकल रीजनिंग एनालिटिकल एबिलिटी पूरा का पूरा, पूरा का पूरा, क्लियर है, पूरा का पूरा देखो 2023 में क्वेश्चन, 22 में क्वेश्चन। तो इजी टॉपिक्स को आप यहां से पिक कर सकते हो। आप पूरा पोर्टल छानिए और देखिए कितने खूबसूरत तरीके से इसको बनाया गया है एक स्टूडेंट के लिए। क्लियर? तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और प्लीज बाकी स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि CSAT के लिए उन्हें पता चल सके which is the best platform. Yes, you are right, Abhimanu IAS is the number one platform for the preparation of your GS paper 2 और CSAT. Please like share subscribe करना मत भूलिए। सारे के सारे लिंक आपको देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। Thank you.